Hello my dear friends, अब अपन बात करते हैं कि एलन और आंस, एलन और आकाश की आंसर की में कितने कितने क्वेश्चंस डिफरेंट है जो nta की officialanswerkey आई है उससे। Hello myself Vijay Khandal from smsmedicalcollege। अब देखो अपन बात करते हैं जो आकाश की आंसर की है उसके अकॉर्डिंग अपन बात करें तो तीन क्वेश्चंस गलत है nta के आंसर की से। एलन की बात करें अपन, दो क्वेश्चन गलत है nta के आंसर की से, तो आपके यहाँ पे माइनस पंद्रह नंबर हो रहे हैं और यहाँ पे आपके माइनस दस नंबर हो रहे हैं, तो दोनों आंसर की से आपके नंबर कम हो रहे हैं। तो ये बड़ी दुख की बात है यार, बट फिर भी आपको एक क्वेश्चन चैलेंज करने हैं आपके टीचर को पूछ के। फर्स्ट क्वेश्चन जिसमें nta ने फोर्थ आंसर दिया है जो दोनों कोचिंगों ने बोनस कहा था, तो ये तो आंसर राइट है, यहाँ तो आप सेफ हो, कोई दिक्कत नहीं है। आगे अपन बात करते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन जो था ना हीलियम वाला, वो आकाश के अकॉर्डिंग ठीक है, nta और आकाश का आंसर दोनों में बिल्कुल सेम है, बट उसका आंसर एलन ने दिया था is true R is false, तो ये यहाँ पे एलन गलत हुई है। तो यहाँ एलन के जो आंसर किसे मिला था उसके माइनस पाँच होंगे, और जो आकाश के थे वो सेफ जोन में है आपके, जहाँ थे वहीं है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं अपन, जो बायोलॉजी क्वेश्चन था एक, इसमें आपको डेफिनेटली चैलेंज कर-, चैलेंज करना चाहिए, क्योंकि आंसर के अकॉर्डिंग दोनों ने ही आंसर गलत बताया है, nta, nta ने दोनों का आंसर गलत बताया है, बट कि उसने राइट आंसर दिया है ऑप्शन बी वाला, सी बी डी ए, तो ये गलत बात है, तो यहाँ आपको चैलेंज करना चाहिए। ये दोनों ही कोचिंग का आंसर गलत बताया nta ने। अगला क्वेश्चन पर बात करते हैं, ये रिएक्शन कैन है वो जीरो एक्टिवेशन एनर्जी वाला, आकाश के अकॉर्डिंग इसका आंसर गलत है, एलन ने, एलन का आंसर ठीक है, क्योंकि जो nta ने आंसर दिया ना वो आंसर राइट है, एलन का भी सेम आंसर वही था। अगला क्वेश्चन पर बात करते हैं, ये डेल्टा जी वाला, अकॉर्डिंग टू आकाश इसका आंसर गलत है, क्योंकि जो nta ने आंसर दिया है वो फोर्थ दिया है और आकाश ने आंसर उसका फर्स्ट दिया है, तो ये गलत है, तो इसका आंसर फोर्थ है जो एलन का ठीक था। तो यहाँ पे आप एलन के आंसर किसी सेफ जोन में हो। तो अपन बात करें तो एलन के ओवरऑल दो क्वेश्चन गलत हो रहे हैं, आकाश के ओवरऑल तीन क्वेश्चन गलत हो रहे हैं, तो यहाँ के आपके दोनों के ही नंबर नेगेटिव हो रहे हैं, माइनस पंद्रह एंड माइनस दस, तो ये गलत बात है। अब आपको आंसर चैलेंज करने हैं, तो इनमें से आपको चैलेंज करने डेफिनेटली है। फिर भी अपने टीचर से आप ज़रूर कंसल्ट कीजिए और जो भी आंसर हो वो चैलेंज कीजिए। Thank you so much.